बॉलीवुड में इन दिनों चल रहे Drug Angle को लेकर हाल ही में एक्ट्रेस हेमा मालिनी ने बातचीत की है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, सुशांत सिंह के जाने के बाद बॉलीवुड में ड्रग कनेक्शन को लेकर एनसीबी काफ़ी सख्त हो गई हैं, क्योंकि रिया ने अपने बयान में बॉलीवुड स्टार्स का इस कनेक्शन में जुड़े रहने का खुलासा किया था, जिसके बाद से ही इस केस के लिए कई बॉलीवुड सितारों पर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। वहीं इस पर बात करते हुए हेमा मालिनी ने बताया कि आज इस तरह की कोई चीज़ नहीं हुई, इससे पहले बॉलीवुड में बहुत सम्मान के साथ काम किया जाता था। हेमा मालिनी ने बताया कि आज वो इंडस्ट्री में बहुत शामिल नहीं है, लेकिन आज भी ये मानती है कि ड्रग्स को लेकर ऐसा कुछ भी नहीं है। उनका कहना है कि जो ड्रग की बात आप लोग कर रहे हैं वो ऐसा नहीं है, सिर्फ बॉलीवुड में है, ये करीबन हर जगह है, उसका असर यहाँ पर पड़ा हुआ है। लेकिन मैं ये बताना चाहूँगी कि अगर जया बच्चन और रवि किशन ने जो मुद्दा उठाया उसमें आपस में लड़ने की बात ही नहीं है। दोनों का मकसद यही था कि जो बॉलीवुड के विषय में बात की जा रही है, गलत कहा जा रहा है, उसे रोकने की कोशिश की जानी चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि इतनी पॉपुलर इंडस्ट्री है जिसे बहुत आसानी तरीके से बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, जो मुझे अच्छा नहीं लग रहा। यही वो मुख्य बात है जो मैं कहना चाहूँगी। ये बॉलीवुड को बदनाम करने की कोशिश है। मैं इन बातों को नहीं मानूंगी क्योंकि इतने महान कलाकार रहे हैं जिन्होंने बहुत व्यापक तौर पर हमारी इंडस्ट्री को योगदान दिया है, इसलिए मैं इन बातों को नहीं मानूंगी। मैंने कितने पुराने वक्त से देखी, मैं भी हूँ इंडस्ट्री में, दिलीप साहब, देव साहब, देवानंद, धर्मेंद्र जी और अमिताभ जी, ऐसे बड़े-बड़े कलाकारों ने इस इंडस्ट्री में रहकर इतना नाम बनाया है। भारत में मनोरंजन के सिवा कुछ चल सकता है क्या? लोगों को मनोरंजन चाहिए। इस इंडस्ट्री की एक डिग्निटी और एक प्योरिटी है। आज जो चल रहा है उसकी वजह से थोड़ा बहुत यहाँ भी आया हुआ है, उसे हटाना ज़रूरी है। बस बॉलीवुड को बदनाम मत करो। इसके बाद इंटरव्यू लेते वक्त जब हेमा से पूछा गया कि क्या वो ड्रग्स आपके ज़माने से चला आ रहा है, तो उन्होंने कहा कि हमने कभी सुना ही नहीं, हमें ड्रग के बारे में कोई जानकारी ही नहीं। हम सब इतने मेहनत कश लोग हैं, दो दो तीन तीन पेज के डायलॉग दिए जाते हैं, हम मिनटों में याद करके बोलते हैं। अगर आप ड्रग्स लेते हैं तो क्या ये करना संभव है? खुद को खूबसूरत दिखाना है तो क्या ड्रग या ड्रिंक लेकर आप ऐसा कर सकते हैं? हम सभी एक बहुत व्यवस्थित ज़िंदगी जीते हैं, प्रॉपर वर्कआउट, योगा, और तभी आपको अच्छे दिख सकते हैं। जो लोग स्क्रीन पर दिखते हैं उनमें से कई एक्ट्रेस तो बहुत सुंदर दिखती हैं। आपको लगता है ये ड्रग को लेकर संभव है? कभी नहीं। हमारी इंडस्ट्री में कभी ऐसा हुआ ही नहीं। जब तक हम लोग रहे तब तक ऐसा कभी नहीं हुआ। ये बहुत अच्छी इंडस्ट्री थी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.